Hello friends, welcome to plastics world. मैं हूं आलोक और आज हम पढ़ेंगे quality inspections के बारे में। Quality inspection क्या होता है और क्या क्या पॉइंट इसके अंदर आते हैं। तो बेसिकली quality inspection जो है वो तीन टाइप का होता है, जिसमें से पहला टाइप है incoming quality control inspection बोलते हैं या प्री प्रोडक्शन inspection बोलते हैं उसको। ये हो गया incoming quality control या incoming quality inspection. दूसरा होता है ऑनलाइन inspection या in process quality control. Online inspection या in process in process quality control I Q C. और तीसरा होता है फाइनल inspection. तो ये तीन टाइप के quality inspection होते हैं। तो अब मैं वन बाय वन सबको एक्सप्लेन करने जा रहा हूँ कि incoming quality control inspection क्या होता है, ऑनलाइन inspection क्या होता है या फाइनल inspection क्या होता है। पहला था incoming quality control या incoming quality inspection. तो ये जो है ये हमारा फर्स्ट स्टेप है। ये क्वालिटी के अगर inspection में जाएं तो ये फर्स्ट स्टेप है। I Q C is first step to identify any quality related problems. तो ये फर्स्ट स्टेप है किसी भी क्वालिटी से रिलेटेड प्रॉब्लम को फाइंड आउट करने के लिए। बेसिकली क्या होता है, अगर हम मैन्युफैक्चरर हैं तो हम सबसे पहले क्या करते हैं, बाहर से ऑर्डर करते हैं बल्क में या शॉर्ट क्वांटिटी में। हमें रॉ मटेरियल की जरूरत पड़ती है। हम किसी भी टाइप के अगर मैन्युफैक्चरर हैं तो हमें रॉ मटेरियल चाहिए ही। वो हम क्या करेंगे, बाहर से उसको हम मंगाएंगे किसी थर्ड पार्टी से। तो वो क्या होता है, अगर वो किसी दूसरे पार्टी के थ्रू अपने प्लांट में अगर वो मटेरियल आ रहा है, अगर फैक्ट्री में आ रहा है, तो उसको हम उस पर करेंगे incoming quality inspection, क्योंकि वो आपके प्लांट में इनकमिंग है, आ रहा है बाहर से। तो इससे क्या होता है, बेसिकली जो क्वालिटी से रिलेटेड प्रॉब्लम होता है वो हम इजीली फाइंड आउट कर लेते हैं, जिससे कि हमें बाद में कोई बड़ा प्रॉब्लम ना झेलना पड़े। ठीक है। अब इसका जो दूसरा स्टेप होता है, इसमें सबसे पहले हमें क्या करना चाहिए, रॉ मटेरियल्स रॉ मटेरियल्स अगर आ रहे हैं तो हमें सबसे पहले रॉ मटेरियल्स को इनकमिंग टेस्ट करना चाहिए, ठीक है। उसके बाद अगर रॉ मटेरियल्स में क्या क्या टेस्ट होते हैं ये देखते हैं। रॉ मटेरियल्स में जैसे आ गया तो उसमें विजुअल करेंगे, वो डिपेंड करता है अलग अलग रॉ मटेरियल्स पे। विजुअल तो कॉमन प्रॉब्लम है, कॉमन टेस्ट है जी। अगर आप विजुअली देखते हैं तो देखने से आपको पता चल जाए कि मटेरियल हमारे पास जो आया है वो कैसा है, उसका परफॉर्मेंस कैसा है, देखने में कैसा है, ठीक है। तो इससे क्या होता है, incoming quality control या inspection करने से हमें कोई भी रॉ मटेरियल अगर बाहर से हमारे पास आ रहा है तो उसका परफॉर्मेंस कैसा है या वो मटेरियल कैसा है दिखने में, उसका inspection अगर हम कर सक कर लेते हैं तो अगर वो ओके है then हम प्रोडक्शन में लेते हैं। अगर वो ओके नहीं है, जैसे not okay है, तो उसको हम क्या करते हैं, रिजेक्ट कर देते हैं। तो मेरा बेसिक प्रॉब्लम तो यहीं से सॉल्व हो गया। नहीं तो अगर मेरा प्रोडक्ट अगर not okay है, जो हम मटेरियल इनकमिंग मंगाए हैं वो अगर ओके नहीं है, तो अभी हम क्या करेंगे, उसका प्रोडक्शन अगर डालेंगे, अगर उसका हम प्रोडक्शन करते हैं तो फिर हमें प्रोडक्ट जो मिलेगा वो गुड क्वालिटी प्रोडक्ट मिलेगा, कभी नहीं मिलेगा। तो इसलिए हम ये incoming quality control inspection perform करते हैं, जिससे कि हमें आगे चल के कोई परेशानी ना हो प्रोडक्शन के दौरान, या फिर मेरा प्रोडक्ट जो भी मिले वो हमें गुड क्वालिटी प्रोडक्ट मिले, इसलिए हम ये परफॉर्म करते हैं। तो इसका एक और अपना भी कुछ क्राइटेरिया होता है, जैसे कि हमें जो मटेरियल चाहिए वो अपना कुछ स्टैंडर्ड दिया रहता है, हमें जो मटेरियल चाहिए वो उस ये स्टैंडर्ड को वो फॉलो करना चाहिए। सपोज कुछ मटेरियल दिए हैं इनकमिंग मटेरियल पे, सपोज आपने कुछ वेट दिया है कि हमें ये वेट आठ के जी से दस के जी के रेंज में चाहिए, सपोज किसी भी टाइप का आपने रॉ मटेरियल का डिमांड किया है, सप्लायर अगर दे रहा है सात किलो पाँच सौ ग्राम या दस किलो दो सौ ग्राम में, तो ये आपके लिए डिफेक्ट है ना, ये तो आपके रिक्वायरमेंट से बाहर है। तो अगर आप उसी टाइम पे मटेरियल आया इनकमिंग, उस क्वालिटी कंट्रोल उसी टाइम पे अगर आप परफॉर्म कर लिए तो आगे चल के आपको परेशानी नहीं होगी और आपका एक स्टेप तो यही हो गया। तो इससे आप इंश्योर होते हैं कि हमारा जो मटेरियल है वो सही है, तो आगे की इंश्योरिटी थोड़ी बढ़ती है कि हमारा जो प्रोडक्ट होगा वो बेसिकली गुड क्वालिटी प्रोडक्ट होगा, ठीक है। अभी दूसरा इसमें क्या होता है, अगर हम बार्गेनिंग करते हैं बार्गेनिंग करते हैं या नेगोशिएशन करते हैं, अगर हम कोई सामान ले रहे हैं, ठीक है, इनकमिंग मटेरियल ले रहे हैं, सपोज हम कोई भी रॉ मटेरियल ले रहे हैं, अगर हमें बल्क में लेना है तो हम क्या करते हैं, बार्गेनिंग करने लगते हैं। सपोज वो सौ रुपये के जी बताया कॉस्ट उसका, हम बोलते हैं नहीं ये हमें अस्सी में दे दो, पचहत्तर में दे दो, ये क्या हम बार्गेनिंग करते हैं, नेगोशिएशन करते हैं। तो उस कंडीशन में क्या करेगा सप्लायर, वो आपको आपके रिक्वायरमेंट से थोड़ा कम मतलब अलग रिक्वायरमेंट का वो दे देगा, जो आपका रिक्वायरमेंट नहीं होगा उससे डिफरेंट मटेरियल आपको दे देगा। तो आपको कैसे पता चलेगा कि हमने जो मांगा वो मिला कि नहीं हमें, तो उसी के लिए हम वो इंश्योरिटी के लिए हम incoming quality control inspection perform करते हैं। ठीक है, अब नेक्स्ट पॉइंट हम देखते हैं जो कि है इनलाइन inspection या in process quality control inspection. तो दूसरा पॉइंट है ऑनलाइन inspection या inprocess inspection. ये वर्ड से ही क्लियर होता है, ऑनलाइन inspection मतलब प्रोडक्शन के दौरान जब आपका प्रोडक्शन हो रहा है या मैन्युफैक्चरिंग हो रहा है उस टाइम जो inspection करते हैं या क्वालिटी चेक करते हैं तो उसको हम बोलते हैं online inspection, in process inspection. ये क्या होता है, ये होता है कि जब प्रोडक्ट मेरा बन रहा है उस टाइम हम जो चेकिंग करते हैं, मतलब लास्ट एक तो टेस्टिंग करते हैं लास्ट में जब पूरा मेरा प्रोडक्ट कंप्लीट बन जाता है तब, लेकिन ये उसके पहले करते हैं, बीच में करते हैं। ठीक है, ये मेरा सेकंड प्रोसेस है जिससे कि हम कस्टमर कंप्लेन को रिड्यूस कर सकते हैं। तो इसमें हम क्या करते हैं, इसमें बहुत सारे इंस्पेक्शंस होते हैं और अलग अलग स्टेजेस पे होते हैं। प्रोडक्शन से लेके जब प्रोडक्शन स्टार्ट होता है तब से लेके और फाइनल पीस फाइनल पीस या प्रोडक्ट जब आपको मिलता है उसके बीच में का जो होता है ना inspection, वो बोलते हैं हम ऑनलाइन inspection. तो उसमें बहुत सारे inspection होते हैं, जैसे कि कोई प्रोडक्ट आपका बना, सपोज ये मैन्युफैक्चरिंग हो रहा है तो इसका आप inprocess inspection क्या करेंगे, सबसे पहले अपना होता है डायमेंशन चेक करेंगे हम। अगर सपोज इसका कुछ वेट दिया हुआ है तो हम वेट चेक करेंगे। सपोज कुछ प्रिंटिंग का है इस पे तो वो चेक करेंगे। तो सारे प्रोडक्ट का अलग अलग रिक्वायरमेंट होता है, तो हम उसके अकॉर्डिंग जब वो मैन्युफैक्चरिंग हो रहा होता है तब हम उसका inspection करते हैं या क्वालिटी चेक करते हैं। ठीक है, ऑनलाइन inspection कहाँ कहाँ हमें इंपॉर्टेंट होता है? ऑनलाइन inspection हमें इंपॉर्टेंट होता है कि जब कोई प्रोडक्शन फेज में जब कोई प्रोडक्ट है उस टाइम में अगर हम ये करते हैं तो हमें मार्केट से जो कंप्लेन आता है उसको हम कंप्लेन को कस्टमर कंप्लेन जो बोलते हैं रिड्यूस कर सकते हैं। ठीक है, कस्टमर कंप्लेन को रिड्यूस करते हैं और फिर हमारा लॉट रिजेक्ट होने से बता बचा सकते हैं। इससे लॉट रिजेक्शन को हम बता बचा सकते हैं, क्योंकि लॉट बहुत सारे प्रोडक्ट को मिला के एक लॉट होता है या बैच होता है, उस बैच को हम रिजेक्ट होने से बचा सकते हैं। अगर हम स्टार्टिंग में या प्रोसेस के मिडल में भी अगर हम ऑनलाइन inspection परफॉर्म करते हैं तो उससे हमारा जो भी होगा वो बहुत सारे रिजेक्शन कंट्रोल हो सकते हैं। ठीक है, क्या होता है क्वालिटी में कोई कोई ऐसा इशू होता है जो कि हम इस प्रोसेस के या प्रोडक्शन के ड्यूरिंग हमें उस इशू को फिक्स कर सकते हैं। कोई कोई ऐसा हमें प्रॉब्लम्स आते हैं जो कि हम इसके बीच में ही फिक्स कर सकते हैं, तो उस सब टाइम पे हमें ऑनलाइन inspection का काफ़ी इंपॉर्टेंस नज़र आता है और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। ठीक है, तीसरा पॉइंट जो है वो है फाइनल inspection. ये फाइनल inspection क्या है, वो लास्ट लास्ट स्टेज है। ठीक है, जब प्रोडक्ट कोई बनता है तो फाइनल inspection लास्ट inspection है, जिससे कि हम कस्टमर को देने से पहले इंश्योर हो लेंगे कि हमारा जो प्रोडक्ट है वो गुड क्वालिटी प्रोडक्ट है या कुछ प्रॉब्लम है उसमें, गुड क्वालिटी प्रोडक्ट है या डिफेक्टेड है। ठीक है, अगर गुड क्वालिटी प्रोडक्ट है तो हम उसको बेसिकली क्या होता है, गुड क्वालिटी प्रोडक्ट है तो हम उसको डिस्पैच करेंगे, मार्केट में जाएगा, वो इंड यूजर तक जाता है। ठीक है, तो अगर कुछ सपोज हमारे फर्स्ट जैसे कि था इनकमिंग और सेकंड था ऑनलाइन, अगर इसके बावजूद चेक करने के बावजूद भी कुछ प्रोडक्ट ऐसा होता है, अब हम हंड्रेड परसेंट तो कर नहीं सकते हैं, उसमें कुछ सैम्पलिंग क्राइटेरिया होता है, उसके अकॉर्डिंग हम फाइनल inspection में कुछ सैंपल ड्रॉ करते हैं, सैम्पलिंग प्लान बना रहता है सारे सैंपल का, सैम्पलिंग प्लान बनाते हैं। सैम्पलिंग प्लान के अकॉर्डिंग सपोज आपका दो हज़ार पीस का कोई लॉट है, अब दो हज़ार पीस का कोई लॉट है तो हम दो हज़ार के दो हज़ार पीस तो चेक करना पॉसिबल है नहीं किसी के लिए, तो उसमें क्वालिटी ये सैम्पलिंग प्लान बनाते हैं। सैम्पलिंग प्लान में क्या होता है, दो हज़ार में रैंडमली हम दस सैंपल, बीस सैंपल या सपोज सौ सैंपल ही निकालते हैं चेक करने के लिए। अगर वो मेरा ओके है तो मानते हैं कि लगभग मेरा सारा प्रोडक्ट ओके है। तो ये फिर फाइनल inspection के बाद कहाँ जाता है, इंड यूजर के पास जाता है। तो ये हमारा लास्ट अपॉर्चुनिटी अपॉर्चुनिटी होता है कि हम कोई भी टाइप का क्वालिटी से रिलेटेड अगर फॉल्ट है, कुछ प्रॉब्लम है तो हम उसको फाइंड आउट कर लें, नहीं तो फिर ये हमारे इंड यूजर के पास जाएगा तो क्या होगा, वो परफॉर्मेंस खराब होगा उस प्रोडक्ट का, वो यूज करेगा, फिर वो फीडबैक अच्छा नहीं आएगा आपका, आपका हो सकता है नेक्स्ट ऑर्डर भी डिले करे और बहुत सारे प्रॉब्लम्स इससे आ सकते हैं मार्केट से। तो इसके लिए इंश्योरिटी के लिए हम inspection, ये सब टोटल जितने पॉइंट्स है वो सारे हम परफॉर्म करते हैं। तो हमने तीनों टाइप का inspection देख लिया। अब इसी को मैं लास्ट बार एक बार शॉर्ट में बताने जा रहा हूं। इसको हम शॉर्ट में क्या बोलते हैं, I L O. आई मतलब इनकमिंग, एल मतलब ऑनलाइन या लाइन भी बोलते हैं उसको, ओ मतलब आउटगोइंग। ये तीन प्रोसेस हैं, तीन स्टेप्स हैं हमारे बेसिकली शॉर्ट में समझे तो, इनकमिंग, लाइन, आउटगोइंग। अगर हम इस तीनों पे कंट्रोल कर लिए तो हमारा hundred percent customer complaint reduce हो जाएगा।
हंड्रेड परसेंट ये कमेगा, या फिर ऐसे बोले तो जीरो परसेंट कस्टमर कंप्लेन मेरा बचेगा, ठीक है। इनकमिंग जैसे कि मैंने आपको एक्सप्लेन किया, कोई भी मटेरियल आए, कोई भी बाहर से सामान आ रहा है आपके प्लांट में या फैक्ट्री में, तो सबसे पहले हमें एज पर स्टैंडर्ड वो चेक कर लेना है कि हमारा ये फॉलो इनकमिंग मटेरियल जो है वो ओके है कि नहीं। सपोज अगर ये ओके हो गया, दूसरा है आप ऑनलाइन चेक करें प्रोडक्शन के ड्यूरिंग प्रोडक्शन आप इसको लाइन पे अगर चेक कर रहे हैं आपके रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग है, तो नो डाउट अगर आपने ये दो स्टेप चेक कर लिया तो तीसरा स्टेप में आपको ज़्यादा मेहनत करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ये ऑटोमेटिकली ओके होगा। क्योंकि आपने ये दो पे अगर इंश्योर हो गया तो तीसरा में आपको ज़्यादा ध्यान देने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ये ऑटोमेटिक ओके प्रोडक्ट आएगा। तो हमें क्या ध्यान में रखना है quality inspection करने के टाइम, हमें बेसिकली ये ध्यान में, अगर आप क्वालिटी के फील्ड से हैं तो आपको बेसिकली ये ध्यान में रखना है कि हमें आई और एल पे कंट्रोल करना है। ओ जो मेरा है आउटगोइंग ऑटोमेटिक मेरा हंड्रेड परसेंट ओके आएगा, ठीक है। तो हमें हमेशा इस पर ध्यान रखना चाहिए और ये ध्यान में रख के हमें काम करना चाहिए। तो उससे क्या होता है, हमें मार्केट में अपना जो है प्रोडक्ट वो गुड क्वालिटी प्रोडक्ट हमेशा हम डिलीवर कर पाएंगे, मार्केट से हमें कंप्लेन नहीं मिलेगा, प्रोडक्ट का जो यूजर है एंड यूजर वो भी हंड्रेड परसेंट सेटिस्फाई रहेगा, एंड यूजर्स भी आपको फीडबैक अच्छा मिलेगा, सेटिस्फेक्शन उनको रहेगा, प्लस आपको नेक्स्ट ऑर्डर मिलने में भी डिले नहीं होगा, नेक्स्ट शिपमेंट भी आपका एकदम टाइम पे जाएगा। तो हमें ये सारे पॉइंट ध्यान में रख के काम करना चाहिए। तो फ्रेंड्स फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ ऐसा ही इंटरेस्टिंग टॉपिक लेके। तब तक देखते रहिए plastics world. चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और शेयर करते रहिए। Thank you so much.